हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मैं हूं विजय कुमार शर्मा और आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं हमारी digital marketing course की वेब सीरीज़। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं किस तरीके से आप अपने कस्टमर की जो वैल्यू जर्नी होती है उसे मैप डाउन कर सकते हैं। किसी भी मार्केटर और बिजनेसमैन के लिए ये बहुत ज़्यादा समझना ज़रूरी है कि उसका जो कस्टमर है एक स्ट्रेंजर से कैसे कन्वर्ट होता है आपके लॉयल कस्टमर में। इस जर्नी को, इस पूरे प्रोसेस को जब तक वो समझेंगे नहीं तो अपनी जो मार्केटिंग की जो स्ट्रेटेजीज़ हैं उनको कैसे ऑप्टिमाइज़ कर पाएंगे। मार्केटिंग के अंदर बहुत कुछ चेंजेस आ गए हैं, मार्केटिंग के जो तरीके हैं वो बदल गए हैं, मार्केटिंग के मीडियम चेंज हो गए हैं, बट जो आज भी एक चीज़ सेम है वो है आपका कस्टमर। कस्टमर पहले भी उसी तरीके से ख़रीदता था, आज भी उसके ख़रीदने के तरीके सेम ही हैं। तो वो जो डिसीज़न लेता है वो अपने इमोशन के हिसाब से लेता है। तो हमें कभी भी नहीं भूलना चाहिए कि जो आपका जो कस्टमर है वो डिजिटल नहीं है, वो एक प्रोडक्ट नहीं है, वो एक ह्यूमन है। तो हमें ह्यूमन टू ह्यूमन रिलेशनशिप को बिल्ड करना है ऑनलाइन अपनी मार्केटिंग के थ्रू। जब हम बात करते हैं ह्यूमन टू ह्यूमन रिलेशनशिप की, तो वहाँ पर अगर एक चीज़ नोटिस करेंगे तो वहाँ पर सीक्वेंसेस होते हैं और उन सीक्वेंस के हिसाब से अगर आप जज करेंगे उन रिलेशनशिप्स को तो आपको पता लगेगा कि वो पहले दिन वो सेम नहीं थी, वो धीरे धीरे उसमें इम्प्रूवमेंट आते हैं, नेक्स्ट स्टेप पर जाया जाता है। तो हमें उन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है और एक एक चीज़ के हिसाब से हम अपनी मार्केटिंग प्लान करेंगे। इस चार्ट में हमने विजुअलाइजेशन करने की कोशिश की है कि एक कस्टमर की जो जर्नी है उसमें कौन-कौन से इम्पोर्टेंट स्टेप्स आते हैं, कैसे वो एक स्ट्रेंजर से मूव होता है और होते होते आपके वेविंग फैन में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर जो पहला जो स्टेज है वो है अवेयरनेस स्टेज। इस स्टेज पर आपका कस्टमर पहली बार आपके ब्रांड के साथ इंटरेक्ट करता है। हो सकता है आपने अपनी वेबसाइट की सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की है या पीपीसी कैंपेन रन किया है, ईमेल मार्केटिंग कैंपेन शूट किए हैं या सोशल मीडिया कैंपेन चलाए हैं, कुछ भी मीडियम हो सकता है। आपने अवेयरनेस क्रिएट की है, अपने कस्टमर को बताया है कि ये चीज़ें अवेलेबल हैं और आप ये सॉल्यूशन प्रोवाइड कराते हो। तो ये फर्स्ट स्टेज हो गई। तो सेकंड जो स्टेज है वो है एंगेजमेंट स्टेज। अब हम उसे डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर एंगेज रखते हैं। जैसे आप रीमार्केटिंग एड्स देखते हैं, आप किसी वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो उसके बाद आपको सोशल मीडिया पर वही ऐड दिखती है। आप किसी और प्लेटफॉर्म पे जाते हो कि न्यूज़ की वेबसाइट देखते हो तो वहाँ पर भी सेम एडवर्टीजमेंट आपको शो होती है। तो ये आपके इंट्रैक्शन पॉइंट्स हैं डिजिटली। तो ये बहुत सारे टच पॉइंट्स हैं जहाँ पर वो कोशिश कर रहा है ब्रांड कि आपको एंगेज रखने के लिए।
आप दो से तीन चार बार एंगेज हो जाते हो तो आप चाहोगे कि उनमें वो पर्सन जो बार बार एंगेज हो रहा है आपकी ऐड के साथ या आपके कंटेंट के साथ, आप उसको सब्सक्राइब करवाओ। तो नेक्स्ट जो टारगेट है आपका, जो थर्ड स्टेज है, वो है सब्सक्राइब स्टेज। इस स्टेज पे आप उस पर्सन की परमिशन चाहोगे कि आप उसे फर्दर कांटेक्ट कर सको। तो उस रोल आता है आपका लीड मैग्नेट्स का। अब लीड मैग्नेट्स क्या होती हैं कि लीड कैप्चर करने के लिए हम कुछ ऐसी चीज़ें करते हैं जो लीड खुद ब खुद हमारी तरफ आए। जैसे हम आप digital marketing course करना चाहते हैं और मैं अपनी साइट के ऊपर फ्री digital marketing course की ई बुक दे रहा हूँ। उसको डाउनलोड करने के लिए आपको आपका email ID, phone number enter करना होगा, उसके बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब जो फोर्थ स्टेज है वो है कन्वर्ट स्टेज। यहाँ पर अभी एक्चुअल में कस्टमर कन्वर्ट नहीं हो रहा। कन्वर्ट इसलिए बोला है कि वहां पर उसने एक स्मॉल इन्वेस्टमेंट आपके लिए की है। हो सकता है आपकी कोई ई बुक उसने परचेज कर ली, आपकी ट्रायल ले लेता है आपका पाँच छः डॉलर दे के या कुछ स्मॉल इन्वेस्टमेंट करके आपने एक छोटी सी कमिटमेंट यहाँ पर ले ली अपने कस्टमर से। अगर आप वेबिनार दे रहे हैं, आप कोई अटेंड कर रहा है और दो घंटे बैठ रहा है आपके वेबिनार में, that means कि उसने अपना टाइम इन्वेस्ट किया है वहाँ पर। पर्सन अभी भी कस्टमर नहीं बना है।
पांचवा जो स्टेज है वो है एक्साइट स्टेज। इस स्टेज पर जो आप प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑफर कर रहे हो उसके बारे में वो जानता भी है, साथ में उसको एक्सपीरियंस भी उसने ऑलरेडी किया है, उसने उसका ट्रायल लिया है, आपकी डेमो ली है, आपका वेब कॉन्फ्रेंस अटेंड किया है। तो आपका फोकस उस टाइम पर जो कॉन्फ्रेंस में मटेरियल बनाते टाइम, आपने ई बुक बनाते टाइम, उस चीज़ पर फोकस करना है कि वो एक्साइट स्टेज पे पहुंचे, उसकी लाइफ के अंदर वो आहा मोमेंट क्रिएट हो, तभी फाइनली वो आपके जो फाइनल प्रोडक्ट है उसको परचेज करेगा। अब आता है सिक्स स्टेज जो है एक्सेंट। यहाँ पर मल्टीपल्स आपकी ट्रांजैक्शन हो सकती हैं। जैसे अगर आप सैस इंडस्ट्री में हैं तो आपने देखा होगा कि आप कई सारे पैकेजेस होते हैं वहाँ पर। बेसिक पैकेज अलग होता है, उसके बाद एडवांस अलग होता है, उसके बाद प्रोफेशनल पैकेज होता है। आप चाहोगे कि जो आपका बेसिक पैकेज यूज़ कर रहा है वो अपग्रेड कराए अपने पैकेजेस को और एडवांस में जाए, एडवांस के बाद उसमें प्रोफेशनल पैकेज को परचेज करे, जिसे टेक्निकली बोलते हैं हम O T O, one time offer. तो one time offer one, one time offer two, ऐसे करके आपके कई सारे स्टेजेस हो सकते हैं, डिपेंड करता है आपकी प्रोडक्ट और सर्विसेज के ऊपर। अगर आप प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं वहाँ पर भी ये ऑप्शन हो सकता है कि अगर आपका कोई ऑलरेडी यूज़र है या फिर एक जो प्रोडक्ट यूज़ कर चुका है ऑलरेडी, वो आपके बाकी प्रोडक्ट और सर्विसेज को भी कंज्यूम करे। कस्टमर सेटिस्फाइड है हंड्रेड परसेंट, वो मूव कर जाता है आपके सेवन्थ स्टेज पर। ये स्टेज है एडवोकेसी।
यहाँ पर कस्टमर आपकी सर्विस और प्रोडक्ट से इतना खुश है कि आप उसे रिव्यूज़ के लिए भी नहीं बोलते हैं, वो फिर भी आपको टेस्टिमोनियल्स देता है, अच्छे टेस्टिमोनियल देता है, अपनी सक्सेस स्टोरी बताता है। नाइन्थ स्टेज है, यह है प्रमोटर स्टेज। इस स्टेज पर आपका जो कस्टमर है वो हैप्पी कस्टमर कन्वर्ट हो जाता है आपके प्रमोटर में। अब वो आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज को प्रमोट करना स्टार्ट कर देता है, वर्ड ऑफ माउथ करता है, बाकी लोग उससे पूछते हैं तो रिकमेंड करता है आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज को। ये फाइनल जो स्टेज है ये हर एक बिजनेस को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उसके इस स्टेज तक आए। आप अपने यूज़र को सक्सेसफुल बनाएंगे तो वो यूज़र आपको सक्सेसफुल बनाएगा। इन केस अगर आप बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट नहीं कर रहे, ऑलरेडी आपका सब कुछ मार्केटिंग प्लान रेडी है, चल रहा है, आप उसके अंदर चाहते हो कि कहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं उसको देखना है, तो आपने ये देखना है कि किस एरिया में हमें प्रॉब्लम आ रही है। लीड फ्लो सही चल रहा है, एंगेजमेंट आ रही है, बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो यहाँ पर हमें अपने लीड मैग्नेट को इम्प्रूव करना है। अगर लीड्स भी आ रही हैं हमारे पास, उसके बाद हम कन्वर्ट नहीं कर पा रहे, तो उस स्टेज पर हमने वो आहा मूवमेंट जो क्रिएट करनी है उस पर ध्यान देना है। कन्वर्ट हो रहा है उसके बाद अगर फाइनल प्रोडक्ट नहीं ले रहा तो हम बेसिक प्रोडक्ट में हम उसे क्या ऑफर कर रहे हैं उसे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो इस तरीके से हम अपने मार्केटिंग को फिक्स कर सकते हैं।
आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस एंड क्वेरीज हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में जो नंबर हमने स्क्रीन पर दिए हैं वहाँ पर आप कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हो। अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे पेज को फॉलो कीजिए। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बगल वाली घंटी को बजाना ना भूलें। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।